नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Acharya jagendra Mishra. दैनिक राशिफल। सबसे पहले हम बात करते हैं दैनिक पंचांग की। 6 मार्च 2020 शुक्रवार का दिन है। फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है, द्वादशी भी इसी दिन रहेगी। नक्षत्र है पुनर्वसु, जो सुबह छः बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा, उसके बाद पुष्य लग जाएगा। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर बारह बज के चौबीस मिनट तक रहेगा। अब बात करते हैं आज के गुड लक की। अगर आपके घर में कोई बीमार चल रहा है लंबे समय से, कोई दवाई ठीक नहीं हो रही है दवाइयों से, और वो तमाम कोशिशों के बाद भी दवाइयों का असर नहीं हो रहा और स्वास्थ्य ठीक नहीं हो रहा, तो ऐसे में आपको लगता है कि कहीं किसी ने कुछ कर तो नहीं दिया और कोई निगेटिव एनर्जी तो नहीं है आपके शरीर पर, तो ऐसे सिचुएशन में एक उपाय करें। एक पा-, एक लोटा पानी लें और पानी में थोड़ा सा केसर मिला के जो व्यक्ति बीमार है उसके सिरहने की तरफ रख दें। सिरहने की तरफ आपको रात को रखना है और सुबह उसे उठा के कहीं रोड पर या कहीं बाहर जाके अपने घर से फेंक देना है। यानी अगले दिन सुबह इस पानी को या तो रोड पर फेंक दें या फिर अपनी कहीं ख़राब जगहों पर इसे डाल दें। ये उपाय आपको लगातार 9 दिन करना है, रोज़ रात में रखना है और रोज़ सुबह फेंक देना है। यकीन मानिए बहुत पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे, ज़बरदस्त चमत्कारिक लाभ होगा। अब बात करते हैं राशिफल की, और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कर्क राशि वालों, आपका दिन थोड़ा सा यहाँ पर मुश्किल भरा हो सकता है, थोड़ा सा भारीपन महसूस करेंगे। कैरियर में सफलता मिल सकती है, यहाँ पर कोई खास दिक्कत तो नहीं होगी, मिलने के योग हैं, लेकिन थोड़ी सी परेशानी ज़रूर होगी। और दूसरी तरफ अगर हम बात करें आपके व्यवसाय के, तो व्यवसाय में आपको फ़ायदा होगा, रुका हुआ पैसा मिल सकता है। किसी को अगर आपने उधार दिया था तो वो मिलने के योग बन रहे हैं। आप बस प्रयास ज़रूर करें। और स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट वगैरह में आप पैसा लगा सकते हैं, प्रॉपर्टी में भी आप पैसा लगा सकते हैं, लेकिन अच्छी तरह से जांच पड़ताल करके ही लगाएं। दूसरी बात, अगर हम आपके फैमिली की बात करें तो यहाँ पर अपनों को लेकर किसी बात को लेकर थोड़ी सी टेंशन हो सकती है, वाद विवाद भी हो सकता है। इसलिए इस समय अपनी वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण बनाए रखें और बहुत संयम से काम लें, बेवजह कुछ भी ना बोलें। वैसे तो दाम्पत्य जीवन बेहतर रहेगा, यहाँ पर उतनी गड़बड़ नहीं है, लव लाइफ भी ठीक रहेगा। अगर हम आपके स्वास्थ्य की बात करें तो थोड़ा सा सावधान रहिएगा। अगर आप वाहन खुद चलाते हैं तो ज़रा संभल के चलाइए और धन के नुकसान से बचना है।
संपत्ति के मामले में भी सावधानी रखनी है। तो दोनों ही जगहों पर आपको सावधान रहना है। अगर विद्यार्थी की बात करें तो आपको कोई बड़ी सफलता आज मिल सकती है। आकस्मिक रूप से आज आप किसी क्षेत्र में प्रयास, जिस भी क्षेत्र में प्रयास करेंगे वहाँ पर आपको सफलता मिलेगी। खासकर अगर आप नौकरी करते हैं तो कुछ परिवर्तन के योग भी बन रहे हैं और हो सकता है कुछ आपको अपने कार्य क्षेत्र में परेशानी हो, लेकिन थोड़ी परेशानी के साथ सफलताएं भी मिलेंगी। यानी ये दिन मिला जुला रहेगा। और अगर आपके बिजनेसमैन की बात करें तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होगी जिसमें आपको सफलता मिलेगी, कैरियर में सफलता मिलेगी। यहाँ पर बिजनेसमैन को भी सफलता प्राप्त होगी। कुछ समस्याएं हैं जिनका अंत हो रहा है, तो ऐसे में आप अपने दिमाग से काम लें, जज्बाती ना बने, पैसों के मामले में संभल के रहें और किसी पर भी पैसों के मामले में भरोसा ना करें। जो कि जो भी काम करना है आप खुद करें, लिखा पढ़ी में भी आप सावधान रहें। आपका शुभ रंग है सफ़ेद, आपका भाग्य साथ निभाएगा 80%। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।